सो वेलकम फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का डेली न्यूज़ अपडेट्स की सीरीज में। बेसिक नॉलेज के साथ साथ फ्रेंड्स, अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो ये वीडियो आपके लिए बेहद महत्वपूर्ण रहने वाला है। अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। इसकी पीडीएफ आप Telegram से डाउनलोड कर सकते हो, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। सो चलिए शुरू करते हैं और देखते हैं कि आज की अपडेट क्या कहती है। दोस्तों, मोहम्मद मुइज्जू काफी समय से भारत से गुजारिश कर रहे थे कि भारत मालदीव से अपनी सेना को हटा ले। तो फाइनली भारत ने निर्णय ले लिया है कि भारत अपने सैन्य कर्मियों को मालदीव से वापस बुलाएगा। देखिए, मालदीव में फिलहाल 77 इंडियन सोल्जर्स मौजूद है, जो कि वहां पर समुद्री सीमा पर निगरानी करने वाले एक डोर्नियर 228 विमान और मेडिकल मदद के लिए भारत के द्वारा दिया गया एच ए एल ध्रुव हेलीकॉप्टर का संचालन करते हैं। भारत ने मालदीव को हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड के दो ध्रुव हेलीकॉप्टर दिए हुए हैं, जो कि वहां पर मेडिकल इमरजेंसी के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं। अब सवाल ये उठता है कि फिर इन भारतीय विमानों का संचालन कौन करेगा अगर भारत अपने सैनिकों को वापस बुला लेगा तो। तो देखिए, मालदीव में मौजूदा भारतीय सैनिकों के वहां से हटने के बाद उसकी जगह पर भारत की टेक्निकल टीम लेने वाली है। इस मुद्दे पर जब से मुइज्जू यहाँ के राष्ट्रपति बने हैं तब से विवाद चल रहा था। मालदीव चाहता था कि भारत अपने सभी सैनिकों को इंडिया वापस बुला ले और इसको लेकर मुइज्जू ने कहा था कि हम नहीं चाहते कि किसी भी देश की सेना मालदीव में रहे। अब भले ही भारत अपने सैनिकों को वापस बुला रहा है, पर देखा जाए तो भारत ने बीच का रास्ता इसमें निकाला है और मालदीव को भी इस रास्ते के लिए तैयार होना पड़ा है। वहां भले भारतीय सैनिक नहीं होंगे, लेकिन भारत यह काम अपनी टेक्निकल टीम से भी करवा सकता है। दोस्तों, भारत ने मालदीव के आम नागरिकों की मेडिकल जरूरतों और मानवीय मदद के लिए ये विमान दिए हुए हैं। अब अगर भारत अपने सभी सैनिकों को वापस बुला लेता है तो मालदीव में ये विमान संचालित नहीं हो पाएंगे, जिससे वहां के आम नागरिकों को दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है। हाल ही में आपने देखा होगा कि मुइज्जू ने इन विमानों पर प्रतिबंध लगाया हुआ था, जिसके कारण मेडिकल सुविधा न मिलने से एक तेरह वर्षीय बालक की जान चली गई थी। विदेश मंत्रालय के अनुसार भारत मालदीव का एक प्रतिबद्ध विकास भागीदार बना हुआ है। भारत ने इस छोटे से द्वीपीय मुल्क के लिए वर्ष 2023 के बजट में 400 करोड़ रुपए आवंटित किए थे, जिसके बाद ये मदद बढ़ाकर 770 करोड़ रुपए कर दी गई थी। हालांकि इस साल पेश किए गए अंतरिम बजट में इस मदद को बाईस फीसदी कम कर दिया गया है। इस मदद को बाईस फीसदी से घटाकर 770 करोड़ रुपए से 600 करोड़ रुपए कर दिया गया है। लेकिन ऐसा नहीं है कि ये 600 करोड़ रुपए बिल्कुल फिक्स कर दिए हैं, अगर जरूरत पड़ी तो इसको वापस से संशोधित किया जा सकता है। इसके अलावा मालदीव की भौगोलिक स्थिति भारत के लिए काफ़ी मायने रखती है, क्योंकि खाड़ी के देशों से इंपोर्ट होने वाली एनर्जी मालदीव के रास्ते से ही आती है। ऐसे में भारत के लिए मालदीव स्ट्रेटेजिक इंपॉर्टेंस रखता है। और अगर हम सैनिकों की बात करें तो तीन में से एक एविएशन प्लेटफॉर्म से सैनिकों को 10 मार्च 2024 तक वापस बुला लिया जाएगा। बाकी के दो एविएशन प्लेटफॉर्म पर मौजूद सैनिकों को 10 मई 2024 तक इंडिया वापस बुलाया जाएगा। वैसे मोहम्मद मुइज्जू मालदीव को चीन के ऋण जाल में फंसाते हुए नजर आ रहे हैं। ये व्यक्ति भारत को दुश्मन की तरह देख रहा है और चीन को अपना हितैषी समझ रहा है और उससे कर्ज ले रहा है, जबकि सभी को पता है कि कई दक्षिण एशियाई देश चीन से कर्ज लेने के बाद गंभीर आर्थिक संकट में फंसे हुए हैं।
पाकिस्तान और श्रीलंका दोनों ने ही चाइना की महत्वाकांक्षी बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव परियोजना यानी कि बीआरआई प्रोजेक्ट के तहत चीन से बड़े बड़े कर्ज लिए हैं और अब गंभीर आर्थिक परेशानी झेल रहे हैं। वर्ल्ड बैंक की एक रिपोर्ट के अनुसार मालदीव के ऊपर कुल तीन अरब डॉलर का विदेशी कर्ज है, जिसका बयालीस फीसदी उसे चीन को चुकाना है। इसी को लेकर हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष मतलब कि आईएमएफ ने चेतावनी दी है कि मालदीव पर गंभीर कर्ज में डूबने का जोखिम है। अब इसके बारे में आपके क्या विचार आप comment बॉक्स में बता सकते हैं। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक कर लीजिए, चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Wish you the very best, thank you so much.